कि ये गाइस वेल्गम बैक अगेन आई होप याल और फाइन सो आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि विंडोस ऑपरणिंग सिस्टम में डीफॉल्ट अड्मिस्टेटर अकाउंट को कैसे अनेबल करते हैं एक्शली होता क्या है कि माइक्रोसाइट आपने सभी विंडोस ऑपरणिंग सिस्टम में डीफॉल्ट अड्मिस्टेटर अकाउंट प्रोवाइड करता है जो की बाइडिफॉल्ट डिसेबल होता है बट यूजर इसे अपने नीट्स के अकॉर्डिंग एनेबल कर सकता है इसके लिए सबसे पहले हमने अपने यूजर अकाउंट से cmd को run as an administrator करना है और आप यहां हमने command type करनी है net user यह command windows के सभी user के list को आपके टर्मिनल पर show करा देती है आप देख सकते हैं कि यहां हमारी सारे users listed हो चुके है अब यहां हम अपने स्क्रीन पर अड्मिस्टेटर अकाउंट की सारे details को चेक कर सकते हैं यहां आप देखेंगे कि हमारे यह अड्मिस्टेटर अकाउंट का active status अभी no है अभी हम अपने इस में या फिर डिफॉल्ट अड्मिस्टेटर अकाउंट से लॉगिन नहीं कर सकते हैं इसे इनेबल करने के लिए हमने एक और कमांड एक्जीकूट करनी होगी बट फर्स्ट क्लियर दे स्क्रीन अड्मिस्टेटर अकाउंट से लॉगिन कर सकते हैं अब हम अपने अड्मिस्टेटर अकाउंट से लॉगिन करने के कोशिश करते हैं अब हमारे इस अड्मिस्टेटर अकाउंट पर कोई पासफ़र्ट सेट नहीं है इसके विएस से इसने हम से कोई पासफ़र्ट नहीं पूसा और डारेक्ट लॉगिन हो गया यह अपनी डिफॉल्ट सेटिंग्स को इनेवल कर रहा है बिकास यह फर्स टाम लॉगिन हो रहा ह सो आप यहां देख सकते हैं कि अब हमारे अड्मिस्टेटर अकाउंट से लॉगिन हो चुका है नौ बैक टू अवर अनदर अकाउंट जहां से हमने अभी पासफ़र्ट चेंज किया था अगर आप चाहें तो कंपुटर मेंजबैंट में जाकर भी graphically enable या disable कर सकते हैं इसके लिए computer management में जाना है और यहां administrator character account पर right-click करके भी enable कर सकते हैं रहाकोर्ट फेन्मिस्टेटर चाहें तो password भी set कर सकते हैं without asking previous password और अगर हम command line से किसी भी user का password अगर change करना चाहते हैं तो उसके लिए dos any terminal पर जाना है and write the command net user username like administrator and type your password here and simply hit the enter but don't forget to run as an administrator first so इस तरह से password भी हम लोग set कर सकते हैं without asking previous password I hope this video would be informative and helpful for you soon we will meet in another session till then be happy and enjoy your time thank you so much for valuable time and your love and support